हेलो फ्रेंड्स तो जैसा कि आपने थंबनेल्स पढ़ ही लिया होगा funtouch O S twelve based with Android twelve. तो ये Android 12 का अपडेट मुझे शायद 24 को ही मिल गया होगा, पर मैंने 25 को चेक किया था तो वो मुझे वहाँ पे था अपडेट, तो मैंने कर लिया। और क्या, मैं भी चेक करना चाहता था Android 12 कैसा है, funtouch os 12 कैसा है और ये मेरे फ़ोन पे कैसे काम कर रहा है, इसका वर्किंग ठीक है कि नहीं एक्सेट्रा। तो एक दिन हो चुके हैं मुझे यूज़ करते हुए, तो उसी के बेस्ड पे मैं बताऊंगा कि ये कैसा लगा मुझे। ऐसे मैं कोई यूट्यूबर या कोई रिव्यूअर तो वैसे हूँ नहीं कि उतना अच्छा से एक्सप्लेन कर पाऊँ, but normal as a user मेरा एक्सपीरियंस बताना चाहूँगा। तो पहला चीज़ जो मैंने नोटिस किया अपडेट के साथ ही, जब हम नोटिफिकेशन पैनल नीचे करते थे और ब्राइटनेस बढ़ाते थे थोड़ा, तो ये जो ब्लैक पोर्शन अब पूरा ही टोटल ब्लैक है, वो पहले ग्रे रहता था थोड़ा, तो वो मुझे थोड़ा ऑड लगता था, क्योंकि मैंने सैमसंग के फ़ोन्स में देखा है या ए सीरीज़ फ़ोन्स में या गूगल पिक्सल्स वाले फ़ोन्स में, उसमें पूरा ब्लैक रहता था, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगता था। पर अब इसमें भी है, वो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। पहले नहीं तो ग्रे रहता था। फिर ये आइकॉन्स भी थोड़े से चेंज हुए हैं पहले से, वो भी अच्छा ही है, वो भी कुछ दिक्कत नहीं। और ये नोटिफिकेशन पैनल यहाँ अभी खाली है, वरना यहाँ नोटिफिकेशंस रहते थे, और ये ऊपर से टानने से ये पूरा ब्लैक। और जैसा कि आप देख ही सकते हैं, स्क्रॉलिंग वगैरह बहुत ही स्मूथ है। विजिट्स का भी ऑप्शन आ चुका है। ऐप्स ड्रॉर वाइट कलर का है, I don't know why, but तो ये भी अच्छा ही लग रहा है, स्टॉक एंड्रॉयड वाला फील दे रहा है। फिर ऐप्स के साइड्स में यहाँ विजिट्स का भी ऑप्शन है। विजिट्स में क्लीन एंड स्पीड है, ये भी ब्लैक एंड वाइट दो ऑप्शन में है। नैनो म्यूज़िक प्लेयर जो कि मैंने बाहर पे एक लगा के रखा है, वो भी बहुत अच्छा है। और नैनो म्यूज़िक प्लेयर में भी एक अच्छा ऑप्शन है, अच्छा लगता है, यहाँ से प्ले कर सकते हैं, फिर यहाँ से साइड कर सकते हैं, प्ले या forward backward, anything we want.
सारेगामा कारवां इस तोहफे में है।
Then उसके बाद और विजिट्स में यहाँ आप जैसे एल्बम वाले फीचर्स आए हैं हमारे पे, जैसे कि इसमें हम फ़ोटोज़ लगा सकते हैं कुछ अपनी। ये हमारे यहाँ कुछ कुछ फ़ोटोज़ भी हम ऐड कर सकते हैं गैलरी से अपना, या वो आप देख लेना, मैं अभी उतना ऐड वगैरह नहीं करूँगा। तो ये अच्छे अच्छे ऑप्शंस हैं यहाँ। फिर हमें कुछ लिखने के लिए कोट्स वगैरह ये भी कुछ मिली है शायद, हाँ ये इसमें कोट्स वगैरह लिख सकते हैं। देन फिर हमें वेदर का मिला है। देन यहाँ जो जो ऐप्स हैं हमारे फ़ोन्स पे, उन सब पे भी कुछ कुछ विजिट्स हैं उनके, उन अगर हम वो, वो भी चाहें तो वो भी बाहर निकाल सकते हैं। तो ऐसी ही कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ हैं। और मैंने और एक चीज़ नोटिस की है इसके गैलरी में, पहले ये जो स्क्वायर वाले बॉक्स या जो भी एल्बम्स थे वो दो पार्ट में डिवाइड थे, मतलब टू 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 करके टू बाई फोर उस टाइप में कुछ थे। अभी वो थ्री करके हो चुके हैं, ये थ्री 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 के रोज़ में है। तो वैसे ही कुछ है। और इसमें अगर हम इसमें और एक चीज़ नोटिस किया मैंने कि एडिटिंग में थोड़ा सा कुछ एक्स्ट्रा ऐड हुआ है। जैसे कि मैं अब एडिट पहले दबा रहे हैं तो ये जगह कुछ एक्स्ट्रा ऐड हुआ है। इसमें हम कटआउट अभी हमारे पहले भी था शायद कटआउट, अब हमें साइड में ही इसका ऑप्शन मिल जाता है, जो कि बैकग्राउंड और इससे बहुत अच्छे से अलग करता है। हम चेंज बैकग्राउंड भी कर सकते हैं, कुछ बैकग्राउंड वगैरह हमें दूसरा लगाना है तो वो भी चेंज कर सकते हैं। ये भी एक अच्छा फीचर्स है। देन उसके बाद यहाँ से बैक कैसे करूँ, देन एडिट में फिर जब एडजस्ट में हम जाते हैं तो यहाँ एक हमें डीहेज़ का ऑप्शन मिलता है। अगर हमारी फ़ोटोज़ पे नॉइज़ वगैरह बहुत काफ़ी है तो वो भी कम करने का कुछ ऑप्शन है शायद। कभी-कभी सेल्फीज़ में नॉइज़ आती है, सेल्फीज़ में ये मैंने देखा एडिट करने में नॉइज़ वगैरह को कम करता है और अच्छा यूज़ में लाता है। अच्छी बात है, अच्छी अच्छी फीचर्स है और भी कुछ कुछ है। और काफ़ी लोगों का मैंने सुना था क्वेश्चंस, मुझे तो क्वेश्चंस नहीं आया, दूसरे यूट्यूबर का रिव्यू देख के ही बोल रहा हूँ कि कैमरा, कैमरा रिलेटेड उन्हें बहुत चीज़ जानना है। तो और एक Android 12 में और एक फीचर्स मुझे अच्छा लगा कि हम कुछ भी ऐप्स अगर हम खोल रहे हैं, जैसे कि व्हाट्सअप मैंने अब खोला तो देखना एक व्हाट्सअप का पहले छोटा सा लोगो, छोटा सा नहीं इतना एक बड़ा सा लोगो पहले दिखेगा, फिर व्हाट्सअप खुलेगा, ऐसे गोल सा। ये चीज़ बहुत अच्छा लगता है। यूट्यूब में भी, यूट्यूब में ऐसे स्क्रॉल पहले पार होता है साइड, फिर उसके बाद आता है। देन क्रोम में भी उस प्रकार का क्रोम पहले दिखेगा फिर आएगा। insta में तो insta रहता ही है वैसे। नोट्स में भी पहले नोट्स का आइकॉन दिखेगा फिर आएगा। वो सब छोटी-छोटी चीज़ अच्छी लगती हैं। देन उसके बाद सबसे बड़ा सवाल जो बहुत लोगों के मन में होगा कि हमने पहले सुना था कि Android 12 के साथ हमें गूगल डायलर मिलेगा, तो नहीं फ्रेंड्स, ये चीज़ मुझे बहुत अच्छा लगा। ये डायलर अभी भी vivo का ही है, इसमें हम अभी भी वैसे ही कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और कुछ भी ऐप खोलो बंद करो, उसका एनिमेशन जो है बहुत ही स्मूथ, बहुत स्मूथ, कोई दिक्कत नहीं। Message, gallery, anything, social media app, everything is all right. और सबसे बड़ी चीज़ ये Android 12 है, मैंने तो सेटिंग्स वगैरह पे जाके दिखाया ही नहीं है, तो वो भी देख लेते हैं एक बार। सेटिंग्स में गए हम, ये गए नीचे, about phone, funtouch O S twelve, Android twelve, और इसको एक बार 12 पे लेके जाते हैं। Yes, it's Android 12 based with funtouch O S twelve, जो कि है vivo x60। और मेरे डिवाइस का नाम भी शायद मैंने नहीं बताया था, ये vivo x60 है। ये funtouch O S twelve, iQOO seven, Vivo X sixty, X series, सारे सीरीज़ में। और कुछ कुछ जैसे फ़ोन से vivo के सारे में ही रहेगा funtouch O S twelve. Maximum जो अभी न्यूली रिलीज़ हुए हैं सब में funtouch os12 ही रहेगा। तो अच्छी बात है, सारे फ़ोनों में सेम ही रहेगा और ये ऐसे ही अच्छा एक्सपीरियंस देगा। तो और अभी सिक्योरिटी प्राइवेसी वाले फीचर्स की बात करूँ तो पहले भी था यही सब, अब भी है। प्राइवेसी में आप जाके परमिशन मैनेजर में आप देख सकते हैं कि कौन सा ऐप आपका क्या यूज़ कर रहा है, कॉन्टैक्ट कौन यूज़ कर रहा है, कैमरा कौन यूज़ कर रहा है, कौन क्या किसको इनेबल देना है, किसको एक्सेस, किसको अलाउ करना है, किसको अलाउ नहीं करना है, कौन सी ऐप को, वो आप सब कर सकते हैं अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं। देन और मैं क्या इसमें दिखाऊं, funtouch OS 12 camera. Camera का सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है हमेशा कि कैमरा कैसा है, कैमरा ठीक ठाक काम कर रहा है कि नहीं, अपडेट के बाद क्या है नहीं है, इसका कैमरा का मामला क्या है, वो ज़रा देखते हैं अब। तो कैमरा मैंने जितना तक यूज़ किया है, अब खोलते हैं कैमरा। हम्म, तो अब है फ़ोटो मोड में, देन वीडियोस में ही सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं कि कैमरा फुल एच डी में सिक्सटी एफ पी एस में और फोर के में सिक्सटी एफ पी एस है कि नहीं, वो सब देखते हैं। और उसमें ऑटो फोकसिंग का जो इशू था वो फिक्स हुआ कि नहीं, वो भी ज़रा देख लेते हैं। तो अभी है रिजोल्यूशन फुल एच डी में, तो फुल एच डी में हम ज़रा फोकस चेक करते हैं। फुल एच डी में ऑटो फोकस काम कर रहा है कि नहीं, ये तो ऐसे नॉर्मल में भी काम नहीं कर रहा है। हाँ किया किया। ये कौन से मोड पे है, थर्टी फ्रेम पे तो काम करना चाहिए। थर्टी फ्रेम पे क्या हो रहा है इसे प्रॉब्लम? हम्म, थर्टी फ्रेम पे, थर्टी फ्रेम पे काम कर रहा है, सही है। थर्टी फ्रेम पे ये फोकस कर ले रहा है, इस पर कुछ दिक्कत नहीं है। पर यही चीज़ अगर हम अभी सिक्सटी फ्रेम पे कर दें तो क्या ये फोकस कर पाएगा? अगर हम हमें टैप करते हैं एक बार, टैप टू फोकस, हाँ टैप करने से फोकस कर रहा है, पर वो वैसे ही रह जा रहा है। वो फोकस टैप पे जो जहाँ पे वो हमने एडजस्ट किया था वहीं पे रह जा रहा है सिक्सटी फ्रेम पे, या तो बाद में जा रहा है। सिक्सटी फ्रेम पे पर सेकंड पे थोड़ा है दिक्कत अभी भी। ओके कोई बात नहीं, अगर हमें सिक्सटी फ्रेम पे शूट करना है तो हम ट्राइपॉड वगैरह पे रख के एक जगह पे शूट कर सकते हैं, कम से कम ऑप्शन तो है। देन फोर के पे चेक करते हैं, four K sixty F P S, four K sixty F P S का भी ऑप्शन है इसमें, ये बहुत अच्छा बात है, किसी किसी मोबाइल पे तो रहता ही नहीं है। और इस पर भी फोकसिंग इशू है, भाई कर ले फोकस, खरीदेगा नहीं वरना तुझे कोई। हाँ फोकस अगर करता है तो बहुत प्यारे तरीके से सुंदर से क्लैरिटी, मतलब क्लैरिटी में कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही सुंदर है। ऑप्शन भी अच्छा है। अगर हम एक जगह स्टेबल रखें। और एक फीचर्स, यहाँ आप ऊपर में राइट साइड में ग्रीन डॉट देख सकते हैं। Android 12 का ये एक फीचर है कि आप किस वक्त जब जो ऐप यूज़ कर रहे हैं वो क्या परमिशन आपका, वो कैमरा यूज़ कर रहा है कि क्या माइक्रोफोन यूज़ कर रहा है, एनीथिंग जो भी कर रहा है वो सारे यहाँ ग्रीन डॉट रिया तो आप नोटिफिकेशन पैनल जब नीचे करोगे तो उसमें सारा दिख जाएगा। अभी जैसे मैं कैमरा चला रहा हूँ तो वो कैमरा दिखा रहा है मुझे। वैसे ही अब एक बार फिर से देख लेते हैं कि थर्टी एफ पी एस में स्टैंडर्ड स्टेबलाइजेशन दिखा रहा है, मतलब फोर के में थर्टी एफ पी एस में इलेक्ट्रॉनिक स्टेबलाइजेशन शायद रहेगा, इसीलिए स्टैंडर्ड दिखा रहा है। वरना टेन एटी पी थर्टी और सिक्सटी पे तो बहुत ही बढ़िया स्टेबलाइजेशन है इसका, ये मैंने देख लिया है। थर्टी एफ पी एस और इसको फुल एच डी में करते हैं टेन एट्टी। इसमें तो भाई फोकस कर ले खुद से। हाँ इसमें टैप करने की ज़रूरत नहीं पड़ रहा है, इसमें वे खुद से फोकस कर ले रहा है। Ten eighty P thirty F P S पे है, कर भाई। हाँ ये है ten eighty P thirty F P S पे फोकस कर ले रहा है खुद से। फ़ोटो वीडियो क्वालिटी वगैरह की मैं बात करूँ तो इससे कुछ दिक्कत तो नहीं है, बहुत ही सुंदर फ़ोटो आती है। पहले भी बहुत अच्छी आती थी, अभी भी बहुत अच्छी आ रही है। कल ही मैंने एक मेरे फ्रेंड का फ़ोटो लिया था, वो कौन सा फ़ोटो था यार, बाइक में होगा, ये फ़ोटो था। इसमें आप एज देख सकते हैं, अभी भी मतलब इतनी प्यारी तरीके से ये जो टेलीफोटो लेंस का काम करता है, जहाँ वाइट एरिया है वहाँ वाइट वाइट सर्कल कर देता है, जो कि पूरा डीएसएलआर जैसे ही इफेक्ट लगते हैं। कटआउट भी जो एज का है, अगर लाइटिंग कंडीशन अच्छा हो और आप अच्छे से स्टेबल पकड़ के फ़ोन से फ़ोटो लें तो बहुत ही अच्छी आएगी फ़ोटो। ये इतना तो मैं श्योर बोलता हूँ क्योंकि बहुत सुंदर सुंदर इसमें अच्छी अच्छी फ़ोटोज़ आई थी, कोई भी दिक्कत नहीं। देन मैं कुछ और भी अगर फ़ोटोज़ दिखाऊं इस मोबाइल के आपको, अभी मैं क्लिक करके तो Android 12 के बाद नहीं दिखा सकता हूं, लेकिन मैं इतना बोल रहा हूं कि कैमरा क्वालिटी में कुछ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हुआ है। पहले जैसा सुंदर से वर्क करता था, अभी भी वैसे ही बहुत प्यारा वर्क कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। हम्म, मैंने मोबाइल, ये सारे मोबाइल के फ़ोटोज़ है, ये जैसे जो भी हैं जितने भी फ़ोटोज़ हैं ये सारे मोबाइल के हैं मेरे एक्स सिक्सटी के। इसमें भी दिखा सकता हूँ आपको। Click with model V twenty forty five लिख रहा है, ये एक्स सिक्सटी ही है, वी ट्वेंटी वगैरह कुछ सीरीज है मत समझ लेना, ये एक्स सिक्सटी का ही मॉडल है। ये मैं भी पहले सोच रहा था कि कैसा वी ट्वेंटी क्यों लिखा हुआ है, पर वो ऐसे ही मॉडल नंबर है, उससे कुछ दिक्कत नहीं। और ये सारे फ़ोटोज़ देख सकते हैं, वो बच्चे हैं प्यारे प्यारे, ये सारे मोबाइल के मेरे फ़ोन से क्लिक किए हुए हैं।
बहुत ही प्यारे फ़ोटोज़ हैं। अब लाइटिंग कंडीशन अच्छा हो तो मैं लिख के दे रहा हूँ, इससे मतलब इससे अच्छा ऐसा तो नहीं बोल सकता, पर बहुत ही सुंदर फ़ोटोज़ आएंगे इसमें, कोई दिक्कत नहीं होगा, बहुत ही प्यारी फ़ोटोज़ आएंगी। देन गेम्स के बात करूँ तो गेम्स तो उतना मैं कुछ खेलता हूँ नहीं। सबवे सर्फर है, चला के देख लेते हैं। और एक चीज़ मुझे बहुत पसंद आ रही है अभी कि कुछ भी मैं ऐप्स खोल रहा हूँ, पहले उसका छोटा सा एक आइकॉन निकल के आ रहा है फ़ोन के बीच में, देन ऐप खुल रहा है। और ये बहुत ही जल्दी से खुल चुका है। ये सारी चीज़ जो मैं कर रहा हूँ वो full H D screen recording हो रही है, उसके साथ कर रहा हूँ। मीन्स प्रोसेसर भी इसका एट सेवेंटी का दिया हुआ है, बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है, कोई लैग नहीं, कोई जिटर नहीं, सारी चीज़ें पूरा जितना भी प्रेशर दूंगा अच्छे से हैंडल कर सकता है। चलो देन, और ये वाले चीज़ भी जैसे अभी हमने बात किया तो भाई निकल, ये भी हम इसमें कर सकते हैं, ये एक नया फीचर्स है। देन और क्या क्या है, रिसेंट ऐप्स का हो गया। देन बैक नहीं होता है क्या? देन और कुछ बचा हो तो और क्या बचा है इसमें बताने लायक। अच्छा है इसका ये जो लाइव वॉलपेपर, ये भी मुझे बहुत अच्छा लगता है। जब इसका अनलॉकिंग एनिमेशन होता है, तो दिखा रहा हूँ, ऐसे जब खुलता है ये, जब वो पत्तियाँ जैसे पीछे जो है वो हिल के आती है या कैसे भी मूव होती है, वो बहुत अच्छा लगता है अनलॉकिंग एनिमेशन इसका। और जब ये इसमें अभी तो दिख नहीं रहा है, रिकॉर्डिंग स्क्रीन दिखा रहा है, तो ये लॉक स्क्रीन में भी अभी थोड़ा चेंजेस हुआ है। ये अब पूरा ब्लर हो के आ रही है पैटर्न, या जो क्लॉक वगैरह है, हमारे डेट टाइमिंग वगैरह सब बीच में आ चुकी है अब, पहले शायद साइड में थी, इतना ठीक से याद नहीं। देन फिंगरप्रिंट अभी भी वैसे ही बहुत फास्ट काम कर रहा है। और बस इतना ही बताना चाहूँगा, बहुत स्मूथ है, कोई दिक्कत नहीं है। कॉल रिकॉर्डिंग भी आप आराम से कर सकते हो। वही vivo का डायलर है, मैसेजिंग ऐप भी vivo का है, कैमरा भी वैसे ही है, सारे चीज़ बिल्कुल वैसे ही हैं, आपको कुछ डाउनग्रेड नहीं मिल रहा है। बैटरी लाइफ भी वैसे ही आप देख सकते हो, मैं तब से full H D screen recording fifteen minutes मेरा हो चुका है और मेरा बैटरी शायद से एटी वन था। सारा चीज़ मैंने जितना चीज़ कैमरा वैमरा फोर के सिक्सटी विक्सटी क्या क्या कर पूरा के बहुत सारा चीज़ दिखाया, पर भी सिर्फ फोर परसेंट कम हुई है अभी तक। बैटरी में भी कोई दिक्कत नहीं है और मेरा स्क्रीन भी वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ पे चल रहा है अभी, तब से मैं इधर उधर कर रहा हूँ।
तो अच्छी है, कोई दिक्कत नहीं, आराम से अपडेट करो, एंजॉय करो। और अगर कुछ मुझसे अगर एक्सपेक्ट कर रहे हो कि मैं अच्छा से वीडियो बनाऊँ, कुछ अगर कैमरा का पूरा रिव्यू दूँ, एकदम सारे डिटेल्स में सब चीज़ बता दूँ, एकदम अच्छे से बना दूँ, तो कमेंट वमेंट कर देना। <laughs> मैं भी ट्राई व्राई करूँगा थोड़ा, अगर दूसरों से अगर मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि हाँ भाई तुम्हें करना चाहिए ऐसा कुछ, तो ज़रूर करूँगा मैं। यही और क्या करूँ, यही है। Okay then bye, enjoy your funtouch OS, enjoy and happy new year in advance, have a great day, bye bye.